हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब बच्चे? प्यारे प्यारे बच्चे क्या कर रहे हो? पढ़ रहे हो? सुबह सा आठ बजे से बेटा आपकी classes होती हैं रात को नौ बजे तक, तो क्या सभी बच्चे सारी classes को फॉलो कर रहे हैं? बेटा अपनी Physics की टीचर, Chemistry की टीचर, English की टीचर और आपकी बायो वाली मैम की सारी classes देख रहे हो ना? चलो बहुत अच्छी बात है। आ, बेटा जैसे कि आप जानते हो Doubtnut में आपके पास क्या होता है, daily आपके पास क्विज आते हैं टीचर्स के in between the lecture, start of the lecture, end of the lecture, जो भी टीचर आपसे क्वेश्चन पूछता है आपको देना होता है उसका सही जवाब। तो आज मैं लेके आई हूँ Master Class, ठीक है। अब ये मत सोचना मैं आपके लिए क्विज नहीं लेके आई हूँ, फिर आप यार शुरू हो जाते हो मैम क्विज दो, क्विज दो, क्विज दो। लेकिन बेटा मैं क्विज जरूर लाई हूँ आपके लिए, जरूर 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 क्विज करेंगे। एंड में आपके पास क्विज आएंगे, बट आपको प्रॉमिस करना है कि आप classes अच्छे से अटेंड करोगे, ठीक है। पूरी class को ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे और लास्ट में क्विज का सही आंसर देंगे, है ना। चलो तो स्टार्ट करते हैं बेटा। आज हम पढ़ने वाले हैं common diseases. We will study some human health and disease chapter पढ़ा है आप लोगों ने बेटा, उसमें बहुत सारे डिजीजेज हैं। तो कुछ मैं आपको कम्युनिकेबल डिजीज कराऊंगी, दो इंपॉर्टेंट डिजीज कराऊंगी, दैट इज मलेरिया एंड बेटा हम करेंगे एड्स, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। अच्छा, आपको ये तो बेटा पता होना चाहिए कि ये जो आपका पर्टिकुलर चैप्टर है ना, it is very very important for your NEET point of view. और बेटा ऑब्वियसली uh, ऐसे यू नो डिजीजेस पे क्वेश्चंस कम आते हैं कॉमन हेल्थ एंड डिजीजेस पे, बट एमसीक्यू बड़े बढ़िया बढ़िया बनते हैं यहाँ पे, ठीक है। एड्स आता है, कैंसर के बारे में आता है, इम्यूनिटी के बारे में आता है, ड्रग्स के बारे में आता है, बट नीट में धड़ाधड़ दे धड़ाधड़ क्वेश्चंस आते हैं आपके uh, uh, ये डिजीजेस के बेसिस पे, ठीक है। तो कोशिश करेंगे मैक्सिमम डिजीजेस कवर करने की। आपको बहुत अच्छे से सिम्टम्स याद हो या नहीं हो बेटा, कॉजल ऑर्गेनिज्म, कोई वेक्टर, ये जरूर याद होना चाहिए, ठीक है। चलो तो फर्स्ट अगर मैं स्टार्ट करती हूँ बेटा कम्युनिकेबल डिजीजेस। अब यार ये तो बचपन में पढ़ चुके हैं कि कम्युनिकेबल डिजीजेस क्या होती हैं, पढ़ के आए हो ना बेटा। कम्युनिकेबल वो डिजीजेस है जो कि एक हेल्दी पर्सन पे फैल जाती है, कैसे? एक इन्फेक्टेड पर्सन से। तो अब चाहे वो विंड के थ्रू हो, यानी कि एयर ड्रॉपलेट्स हो, यू नो हवा में, मतलब मेरे को कोई डिजीज हो रही है, मैंने छींक दिया, एयर ड्रॉपलेट्स आप पे आ गए, आपको हो गई डिजीज। या बेटा लेट्स सपोज कि कोई डिजीजेस बॉडी के सीरम से ही जाती है, ब्लड ब्लड का सैंपल एक्सचेंज हो गया, या हम दोनों ने कोई सेम नीडल वीडल यूज़ कर लिया, तो बेटा ऐसी चीज़ों से डिजीज़ फैल जाती है। उसके अलावा कुछ ऐसे भी होते हैं बेटा जो वेक्टर्स होते हैं ना, आपको डिजीज कॉज करते हैं। Like there are numerous vectors and you know what, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है उन सभी वेक्टर्स के नाम याद करना और कौन सी डिजीजेस को वो फैलाते हैं, ठीक है। चलो तो सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आपने रॉबर्ट कोच का नाम सुना है?
Can anybody tell me in the comment section who is Robert Koch बेटा? कौन है ये? कौन है बेटा? ये हैं वो जिन्होंने कम्युनिकेबल डिजीज के बारे में you know चीजें पढ़ी थी और उन्होंने कुछ स्टेटमेंट कही हैं और उन्होंने I can say discover की हैं कम्युनिकेबल डिजीजेस। और उन्होंने क्या-क्या बोला कि a communicable disease is that जो एक पैथोजन से फैलती है। ये पैथोजन बेटा कोई बैक्टीरिया हो सकता है, कोई वायरस हो सकता है, it could be a parasite, it could be a protozoan, it could be a worm, it could be any of the one जो हम आज बहुत सारे करेंगे। ये पैथोजन इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में ट्रांसमिट होता है। अब उन्होंने चार स्टेटमेंट बोली या तीन चीजें बोली कि कोई भी डिजीज कम्युनिकेबल डिजीजेस कब होगी। नंबर वन कि अगर मैं इन्फेक्टेड डिजीज के अंदर से बेटा वो, अ, चीजें निकालता हूं जो डिजीज कॉज कर रही है। उन्होंने बेटा बोला कि अगर मैं वो पैथोजन निकालता हूं तो there should be a pathogen. या चलो सबसे स्टार्टिंग की बात करते हैं, उन्होंने पहले ये चीज बोल दी कि ये पैथोजन जो होगा वो डिजीज्ड पर्सन में होगा, इन्फेक्टेड पर्सन में होगा और ये बेटा हेल्दी पर्सन में नहीं होगा। कि कोई डिजीज तब कम्युनिकेबल डिजीज है अगर आपको जिस पैथोजन से डिजीज हुई है तो वो आप अगर डिजीज हो तो आपके अंदर होना चाहिए, and if I am not a disease person, I am a healthy person, तो मेरे अंदर नहीं होनी चाहिए। दूसरी चीज बेटा उन्होंने क्या बोली, अगर मैं ये पैथोजन निकाल देती हूँ, अगर मैं ये पैथोजन को निकाल देती हूँ तो बेटा इसका प्योर कल्चर कर सकूँ, इसका मैं प्योर कल्चर कर सकूँ, है ना। ऑब्वियसली कोई मतलब आपकी, that means आपकी बॉडी में कोई एक पैथोजन है जो मेरी बॉडी में नहीं है, that is something is there, something is wrong with you, है ना। अच्छा, दूसरी चीज क्या बोली कि अगर मैं उसको कि, अ, कल्चर कराती हूँ लैब में, यानी कि वो बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है और आपकी बॉडी में भी ऐसा ही हो रहा है। दूस-, तीसरी चीज बेटा क्या बोली, अब अगर मैं इस कल्चर को, इस कल्चर को अगर मैं इनोक्यूलेट कर दूं, यानी आ-, एक हेल्दी बॉडी में डाल दूं जिसको कोई डिजीज नहीं है, अगर ये चीज मैं एक हेल्दी बॉडी में डालती हूँ, that means, that means ये बंदा भी भाई गया, ठीक है, इसको भी कोरोना हो गया, ये भी इन्फेक्टेड हो गया, अब क्या होगा बेटा, इसको भी हो गई डिजीज, मतलब कोरोना का पैथोजन अगर मैं इसमें डालती हूँ तो इसको भी इन्फेक्टेड हो गया, that means it is a communicable disease. ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ एक पर्सन के अंदर कुछ दिखा रहा था, जब उस पैथोजन को आपकी बॉडी में डाला that means वो आपकी बॉडी में भी डिजीज पैदा कर रहा है। लिखने को सिंपल लाइन है, हर चीज में कंक्लूजन निकलती है, that is important. चौथी चीज क्या बोलते हैं, फिर से अगर मैं ये ही पैथोजन निकाल के कल्चर करके फिर से आगे ट्रांसफर करूं तो फिर से वही चीज होगी। ये बेटा फिर से कैपेबल होना चाहिए आपको डिजीज कॉज करने के लिए। और ये चार चीजें बोली किसने? रॉबर्ट कोच ने की henceforth a disease is a communicable and that particular pathogen is causing that disease, which can be a bacteria, which can be a fungi, which can be a, a virus, it can be a helminth, anything. ठीक है, चलो अब देखते हैं यहाँ पे बोर्ड पे बेटा कुछ डिजीजेस हैं, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। चलो अब आते हैं यहाँ पे और एक एक करके सभी की सभी डिजीजेस को पढ़ते हैं। सबसे पहला बेटा विड-, अ, आपका ये टाइफाइड होता है। टाइफाइड मतलब बहुत लोगों को हुआ था, बहुत लो-, हुआ था, मतलब ये it is a common disease, बहुत लोगों को हो जाता है। गंदा संदा पानी पी लेते हो ना कभी कभी, अब बाहर का पानी पी लिया बेटा, कुछ पुराना पानी पी लिया, या ऐसी जगह खाना खा लिया जहाँ पे वॉश नहीं हो रही है चीज़ें ठीक से, अम, मतलब बाहर का खाना खा लिया and it is not wash properly, और या गंदे खाने में बना है तो अल्टीमेटली आपकी बॉडी के अंदर वो जाएगा। कौन जाता है आपकी बॉडी में बेटा? बैक्टीरिया जाता है। तो first I will talk about bacterial diseases. तो बेटा सैल्मोनेला टाइफाई ये एक मोटाइल रॉड शेप का पागल बैक्टीरिया है जो हमारी बॉडी में जाके हमको परेशान करता है। कैसे आता है? Contaminated food and water. बेटा बहुत ज़्यादा वीकनेस, बहुत ज़्यादा, अम, भूख नहीं लगना, या फिर headache, stomach ache, diarrhoea, vomiting, you know ये सारी प्रॉब्लम होती है। अ, लॉस ऑफ एपिटाइट, कॉन्स्टिपेशन भी हो सकती है, डायरिया भी हो सकता है, स्टमक पेन रहता है बेटा। क्योंकि, क्योंकि why? Because it is infecting our intestine. और बेटा अगर जल्दी से जल्दी ठीक नहीं हुआ, इस बैक्टीरिया का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो ज़रूरी नहीं है एंटीबायोटिक फिर काम करेगी, वो ज़्यादा बढ़ जाएगा लेवल। तो बेटा उस केस में वो परफोरेशंस कॉज कर सकता है हमारी बॉडी के अंदर। Now a very important point जो आपको इस केस में याद करना है और बहुत बार क्वेश्चन आता है, देयर इज अ टेस्ट जो यूज होता है किस लिए बेटा? एक टेस्ट होता है जो कि पर्टिकुलरली यूज होता है to know whether a person is infected with this bad disease is a Widal test. ठीक है, तो ये आपको लर्न करना है। उसके बाद बेटा आता है न्यूमोनिया। न्यूमोनिया क्या है? स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया से बना होता है, हेमोफाइलस इन्फ्लुएंजा से होता है बेटा। ये फीवर, बहुत ज्यादा अचानक से तेजी से ठंड लग रही है, चिल्स होते हैं, कफ रहता है, हेडेक रहता है। फैलेगा कैसे बेटा? अब अगेन छींक मार दी, अ, खांस दिया और मुंह में हाथ नहीं रखा, बैड मैनर्स दिखाए, तो बेटा इन ये ड्रॉपलेट्स हैं, इनके अंदर ये बैक्टीरिया है, वो इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन पे आ जाएगा।
बेटा न्यूमोनिया के जो सिम्टम्स है ना कॉमन कोल्ड से मिलते जुलते हैं, बट यू नो व्हाट, वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाता है, ठीक ही नहीं होता। And at one point of time ये आपकी जो लंग्स की बेटा एल्वियोली है ना उसको फिल कर देगा। मतलब जैसे सपोज ये एल्वियोली है बेटा, इसके अंदर अगर लेवल ज़्यादा हो गया फ्लूइड फिल हो जाएगा, उसका जो भी, uh, you know, uh, that will grow, वो, uh, uh, उसका नंबर इंक्रीज हो जाएगा आपके एल्वियोली में और वो बढ़ जाएगा। तो फ्लूइड फिल्ड, uh, एल्वियोली हो जाते हैं and that is the main difference between pneumonia and आपका कॉमन कोल्ड और वैसी डिजीजेस। ठीक है बेटा, चलो उसके बाद आपका डिप्थीरिया आता है। नाउ ये कॉज होता है अगेन अ बैक्टीरिया कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरिया। बेटा इसमें भी च-, ठंड लगती है, बहुत ज़्यादा फीवर आ जाता है, पेन रहता है बॉडी में। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके म्यूकस मेम्ब्रेन को इफेक्ट करती है। अब म्यूकस मेम्ब्रेन कैसा हो गया बेटा, आपका थ्रोट का, आपका नोज का, आपका ट्रैकिया का, यू नो आपका लंग्स का, नॉट लंग्स बट जहाँ जहाँ पे भी यू नो ये जा रहा है आपकी बॉडी के अंदर, if it is entering your body, तो ये स्टिक हो जाता है, वहाँ पे स्टिक हो जाता है। तो इसका एक, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है जो उ-, इन दोनों, इसको ऊपर दोनों से अलग करता है, दैट इज ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आने लगती है। किसमें प्रॉब्लम आने लगती है बेटा? ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आने लगती है, and also difficulty in swallow and breathing, क्योंकि वो, अ, म्यूकस मेम्ब्रेन से अटैच हो गया ना बेटा, वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। अभी ये भी ड्रॉपलेट्स के थ्रू जाएगा, मतलब कोई भी ऐसी चीजें जो आपके यू नो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कर रही है वो मोस्टली आपके ड्रॉपलेट्स के थ्रू आती है। लिम्फ नोड्स एनलार्ज हो जाते हैं, पेन होता है and it is has effect on the mucus membrane. उसके बाद बेटा आता है आपका प्लेग। अब मुझको कोई बता सकता है कि प्लेग को क्या बोलते हैं? एनीबडी? प्लेग का दूसरा नाम क्या है? क्या होता है बेटा प्लेग का नाम? जल्दी बताएगा कोई? Answer, I need an answer. What is the other name of plague? Anybody? बताओ यार, बता सकते हो, पढ़ रखा है तुमने, मास्टर क्लास है, ट्वेल्थ वाले बच्चे भी हैं यहाँ पे, मुझे पता है, इलेवेंथ वाले बच्चे भी हैं यहाँ पे, नीट वाले बच्चे भी हैं यहाँ पे। क्या होता है? जल्दी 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 बताओ बताओ बताओ, देखती हूँ मैं कितने लोग इसका आंसर देते हैं। यस बेटा, yes yes, how many of you can give the answer? हाँ जी बेटा, it is known as black death, it is known as black death. ठीक है, चलो उसके बाद बेटा ये किससे होता है? यर्सीनिया पेस्टिस रॉडन। कोई मतलब, अ, चूहा वूहा काट गया, कोई डॉग वॉग काट गया, तो उसके थ्रू आपके ये अंदर आ जाता है। ये बेटा आपके लिम्फ नोड्स को, अ, यू नो, अ, लिम्फेटिक सिस्टम के जो लिम्फ नोड्स होते हैं उसको स्वलो, उसको स्वलन कर देता है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है, पेन होता है, आपको थकावट फील होती है, मसल्स में पेन रहता है। तो मैंने जैसे बोला रॉडेंट से होती है, और ये किसको इफेक्ट कर रहा है बेटा? आपके लिम्फ नोड्स को इफेक्ट कर रहा है।
ना वन एक यहाँ पे लिखा है डायसेंट्री, क्या लिखा है जरा देख के लिए, डायसेंट्री क्या चीज है भाई? बोलते हैं ना डायसेंट्री हो गई, डायसेंट्री इज अ कंडीशन जहाँ पे यू नो डायरिया हो जाता है, वॉमिटिंग करने का मन करता है, नॉसियस फील करते हो। तो एक डायसेंट्री कॉज करने वाला ऑर्गेनिज्म बेटा शिगेला होता है। ये जो भी है ना, बहुत सारी डिजीजेस हैं आप लोग के पास, बट जो मैं करा रही हूँ ना that is very very important, क्योंकि उनके बेस पे बहुत बारी क्वेश्चन आता है। नॉन कम्युनिकेबल बेटा रह जाएंगी, बहुत सारी होती है, but these are the common diseases जिसके बारे में आपकी एनसीईआरटी बात करती है। तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये डायरिया कॉज करता है, नोजिया कॉज करता है, सर दर्द होगा, वॉमिटिंग जैसा होगा। कैसे होगा? पुअर हाइजीन रखोगे, गंदी जगह खाओगे, हाथ नहीं धोगे तो हो जाएगा ना, तो मत करो ना यार। इंटेस्टाइन में इन्फ्लेमेशन हो जाएगी। तो आप देख रहे हो जो भी चीज आप जिस तरीके से खा रहे हो, मतलब something which you are you know, जो मतलब आप अपनी बॉडी में you are welcoming a pathogen through food and water, it is affecting your what? Intestine. बेटा इंटेस्टाइन को अफेक्ट करता है, आपके गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट को अफेक्ट करता है। जो बेटा आपके लंग्स को इन्फेक्ट कर रहा है वो ड्रॉपलेट से फैलता है, वो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को खराब करता है, म्यूकस मेम्ब्रेन को खराब करता है। तो थोड़ा बहुत तो वहीं से आइडिया लग जाएगा, कोई क्वेश्चन आता है तो आप नेग्लेक्ट कर सकते हो। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या है, कुछ बैक्टीरियल डिजीजेस जो पीछे नहीं थी उसका नाम यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, क्यों लिखी है मैंने बेटा, वो तो एनसीईआरटी की बात हुई थी उसके अंदर, बट इस पे क्वेश्चन बाहर से भी आ जाता है ना, तो आपको पता होना चाहिए पर्ट्यूसिस किससे होता है। पर्ट्यूसिस इज अ डिजीज जो कि Bordetella pertussis, it is also a bacteria बेटा। और इसका नाम बता सकता है कोई? इसका नाम कोई बता सकता है? पर्ट्यूसिस को बेटा किस नाम से जाना जाता है? बच्चों में होती है ये डिजीज, ऐसे <laughs> ऐसी वाली वॉइस में जो खांसते खांसते हैं छोटे बच्चे, वूप की साउंड आती है। कैन एनीबॉडी टेल मी क्या बोलते हैं इसको? एनीबॉडी? बेटा it's known as a whooping cough. Whoop की साउंड आती है, वूपिंग कफ बोलते हैं पर्ट्यूसिस को। तो अगेन क्या चीज आप देखो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो बेटा। तो क्या क्या होगा, अगेन आपको वही सारी प्रॉब्लम्स होंगी, आपका यू नो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में प्रॉब्लम आ रहा है, कफ हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, ये सारी चीजें। एंड यू नो प्यारे बच्चों दैट ये तो पढ़ के आए हो चैप्टर 4 में रिप्रोडक्टिव हेल्थ में that gonorrhoea is it the sexually transmitted diseases. अभी ये क्या करता है, यूरिनरी यू नो यूरिनेशन में पेन कॉज करेगा बेटा, ये डिस्चार्ज कॉज कर सकता है, डिस्कम्फर्ट कॉज करता है, बहुत तंग करता है मेल्स एंड फीमेल्स को। The bacteria is Neisseria gonorrhoeae. Leprosy का नाम बता सकता है कोई? ऐसे ही आता है क्वेश्चन इस पे, ऐसे ही आते हैं ये क्वेश्चन। लेप्रोसी का नाम कौन बताएगा मुझे? लेप्रोसी को जिसने डिस्कवर किया था उसी के नाम से ये डिजीज जानी जाती है। एनीबॉडी हु कैन आंसर बेटा लेप्रोसी का दूसरा नाम क्या है? एनीबॉडी?
क्या है दूसरा नाम? notes बना लो यार, notes बना लो, लिखते जाओ ये ये पॉइंट्स। लेप्रोसी का दूसरा नाम क्या है? जल्दी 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 बताएंगे, कम ऑन। चलो कोई नहीं, कोई नहीं बेटा, लेप्रोसी का नाम होता है हैंसन डिजीज। और अगर क्वेश्चन आता है लेप्रोसी किसने डिस्कवर किया, हैंसन ने डिस्कवर किया। बेटा ये माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री से होता है। ये क्या करता है, ये हाइपोपिगमेंटेशन कर देता है। अच्छा, हाइपो का मतलब लेस होता है, हाइपो का मतलब लेस होता है। <clears throat> तो जनरली जो आपका बॉडी का यू नो कलर है, कम्प्लेक्शन है, उस जहां कुछ कुछ एरियाज में नो जहां पे इन्फेक्ट, अ, मतलब फैल रहा है, आपके कुछ कुछ एरियाज में स्किन में, ये उससे लाइट पिगमेंटेशन कर देगा, रैश हो जाएंगे, यू नो प्रॉब्लम रहेगी आपके, you know muscular you know में उसमें भी प्रॉब्लम रहेगी, पैरालिसिस जैसी, अ, पैरालिसिस टाइप कंडीशंस आती हैं। तो बेटा वो आ गया आपका लेप्रोसी, ठीक है। उसके बाद साइफिलिस, लाओ यू नो बेटा साइफिलिस ट्रीपोनेमा पैलिडियम, ये भी क्या है, एक एसटीडी है। चलो और देखो कौन कौन सा आ गया यहाँ पे, स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट ले लिया, आ जाऊं। देखो बेटा tuberculosis is caused by mycobacterium tuberculosis, और ये हमारी बॉडी के अंदर ना बड़ा एक ट्यूबरक्लिन नाम का टॉक्सिन पैदा कर देता है। ये टॉक्सिन हमें प्रॉब्लम करता है, इन्फेक्ट करता है। बेटा अब ये डिपेंडिंग अपॉन कि आपका ट्यूबरक्लोसिस कौन सा हो रहा है, आपके बोन सेल्स में इन्फेक्ट हुआ है। Very common is pulmonary, pulmonary बेटा कॉमन है और क्वेश्चन पीछे से रिलेटेड आते हैं। पल्मोनरी जो है यानी कि आपके लंग्स को इन्फेक्ट करता है। बेटा ये क्या करेगा, डैमेज करेगा वहां के लंग्स को, यू नो आपको, अ, म्यूकस जो है ना वहां से अटैच होके आपको प्रॉब्लम करेगा लंग्स में। जो स्पूटम आता है ना, rather I should say sputum, वो बेटा ब्लडी होता है, ब्लडी स्पूटम आता है। खांस रहे हो तो अचानक से मुंह से खून आता है, तो that is बेटा ऐसी कंडीशंस आती हैं। लंग्स को बहुत ज्यादा खराब कर देगा अचानक से, यू नो एक होता है वेट लॉस, एक होता है एक्सट्रीम वेट लॉस, बहुत ज्यादा वीक हो जाता है इंसान, बहुत बहुत ज्यादा वीक हो जाता है, ठीक है। तो बेटा ये कंडीशंस होती हैं ट्यूबरक्लोसिस में। Then there is a disease जिसको हम एंथ्रैक्स बोलेंगे, बैसिलस एंथ्रेसिस। बेटा ये एक डिजीज है जो कि मोस्टली एनिमल्स को होती है। किसको होती है बेटा ये डिजीज? ये मोस्टली एनिमल्स को होती है। हाँ जी, हाँ जी, बट, बट ये हमको भी होती है अगर, अम, हम इसके स्पोर्स, यू नो जो ये पर्टिकुलर बैक्टीरिया है, अगर आप इसके स्पोर्स इनहेल कर लेते हो और एक बार जब इसको इनहेल कर लेते हो ना, दैट इज वेरी, uh, डिफिकल्ट कि आप फिर उस डिजीज को अपनी बॉडी से दूर भगा पाओ, ठीक है। तो ये एनिमल्स को होती है, most commonly rare in humans. हाँ, बट इन्फेक्टेड एनिमल के कॉन्टैक्ट से बेटा और स्पोर्स इनहेल कर लिया तो हो सकता है। टेटनस क्या होता है बेटा? ये भी आपके जीआई ट्रैक्ट को इन्फेक्ट करता है।
टेटनस तो भाई सबको पता, अच्छा इसका नाम बता दो, इसका नाम बता दो मुझको प्लीज। टेटनस को क्या बोलते हैं, जल्दी बताएंगे। टेटनस का बेटा दूसरा नाम क्या है, जल्दी कम ऑन। टेटनस का दूसरा नाम क्या है? ये आता है एग्जाम में, पता होना चाहिए, तभी तो लिखा है ना मैंने यहाँ पे, क्यों पढ़ाऊं नहीं तो मैं। टेटनस को बेटा लॉक जॉ बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? लॉक जॉ। ये मसल स्पैज्म कर देता है। कभी देखा है, अ, चोट लग जाती है तो टेटनस का इंजेक्शन, डॉक्टर सबसे पहले पूछता है टेटनस का इंजेक्शन लगाया, लग गई, खेलते खेलते झूले वूले से लग गई, कहीं लोहे वोहे से लग गई। मोस्टली आप यही जानते हो कि लोहे से लगने पे आपको टेटनस का इंजेक्शन लगता है। ऐसा क्यों होता है? लोहे पे बैठी होती है रस्ट, सॉइल में बेटा उसमें सॉइल होता है, सॉइल के अंदर ये बैक्टीरिया पाया जाता है क्लोस्ट्रीडियम टेटनी। ये क्या करता है, जैसे आपकी बॉडी के अंदर जाएगा तो ये आपको ना आपके मस्कुलर सिस्टम पे इफेक्ट करता है, आपके मस्कुलर सिस्टम पे बेटा इफेक्ट करता है। पेन होगा जिस एरिया पे, लेट्स सपोज आपको चोट लग गई है और वहां पे पूरा पूरा एरिया आपका यू नो सुन पड़ जाएगा, स्वेलिंग हो जाती है, काफी पेन होता है, um, स्पैज्म होते हैं, मस्कुलर स्पैज्म होते हैं, पेन होता है, ठीक है बेटा। तो ये क्या होता है, इसको हम लॉक जॉ भी बोलते हैं। कॉरेला, अरे यार ये हमेशा बोलने में मेरे को लगता है कॉरेला, ठीक है, कॉलेरा, कॉलेरा, पता नहीं क्यों नहीं बोल पाती हूँ। कॉलेरा डिजीज बेटा क्या है? हैजा सुना है, हैजा हो गया, फैल गया, हैजा हो जाता है। अब, मैंने सुना है, मतलब लोग ऐसा बोलते हैं, तरबूज के बाद पानी मत पियो, हैजा हो जाएगा। गर्मी में मत निकलो, धूप में, गर्मी में एकदम ऐसा कुछ मत खाओ, पानी, हैजा हो जाएगा। तो बेटा दैट इज कॉलेरा, ठीक है। ये कॉलेरा क्या होता है? It is caused by a Vibrio cholerae. Vibrio बेटा वो होते हैं जिसका कॉमा शेप बैक्टीरियाज होते हैं। ये जो डिजीज होती है ना, बेसिकली इस पे क्वेश्चन आता है, मैं बताती हूँ आपको। ये अगेन आपके जीआई ट्रैक्ट पे, आपके इंटेस्टाइन में हाहाकार मचा देती है। कैसे? इमेंस डायरिया, इमेंस डायरिया हो जाता है, जिसकी वजह से इतना वाटरी डायरिया, इतना वाटरी डायरिया कि आपकी बॉडी फुली डिहाइड्रेटेड हो जाती है बेटा। और बॉडी में ना पानी की जरूरत बहुत ज्यादा है, पानी ज्यादा हो जाए कोई नहीं, कम नहीं होना चाहिए बेटा। बेटा सॉल्ट की कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा हो जाती है। एक्चुअली क्या होता है, अगर आपकी बॉडी में सॉल्ट कम है, वाटर कम है, तो जैसे होता है ना, जैसे कभी कभी बहुत धूप में थक गए यार, सडनली थक गए, क्योंकि पूरा वाटर स्वेट के थ्रू निकल जाता है, सॉल्ट निकल जाता है, तो नींबू पानी पीने से ठीक हो जाता है, ग्लूकोज पीने से ठीक हो जाता है, वो आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है। तो बेटा ये क्या होता है, आपकी बॉडी में इतना वाटर लॉस हो जाता है, इतना वॉमिटिंग हो गया, डायरिया हो गया, जिसकी वजह से आप डिहाइड्रेट हो जाते हो, तो आपका पूरा ऑस्मो रेगुलेशन बॉडी का मतलब खतरनाक बिगड़ जाता है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है जो मैं आपको लिखने जा रही हूं अब।
एक चीज होता है रिंगर्स लैक्टेट। क्वेश्चन ये आता है कि जो, जो लोगों को कॉलेरा निकल गया सही नाम इस बार हुआ है, उनको बेटा सलाइन क्यों दिया जाता है? सलाइन क्यों दिया जाता है? क्योंकि सलाइन में होता है सोडियम, और सोडियम का काम होता है आपकी बॉडी के अंदर वाटर को रिटेन करना, ठीक है, वाटर को रिटेन करके रखता है वो। तो बेटा मतलब वही ऑस्मोसिस वाली कंडीशन होगी ना भाई, आपकी बॉडी के अंदर अगर सोडियम आ गया तो आपका, आ, आ, आपका जो सेल्स हैं वो वाटर को रिटेन करने की कोशिश करेंगे, तो वही यहाँ पे होता है जिसका एक नाम है Ringer's lactate solution is given with a good amount of sodium, ठीक है। चलो नेक्स्ट बेटा कहाँ आ गए हम, वायरस डिजीज में आ गए, और वायरस डिजीज में फोटो खींच लो, फोटो खींच लो जल्दी से। डेंगू आ गया बेटा, डेंगू हर साल आ जाता है दिमाग खराब करने, और फिर केजरीवाल के रेडियो में, टीवी में हर जगह आता है डेंगू भगाओ, डेंगू भगाओ, मतलब वो बोलते भी है कितना भगा दिया, खैर छोड़ो, मतलब एक टाइम पे तो मुझको वो गाना ही याद हो गया था, खैर मुझको आज याद नहीं है तो मैं नहीं गा सकती। बेटा सिम्टम्स कैसे होते हैं, बहुत ज्यादा बुखार आता है, एंड इवन अगर डेंगू ठीक हो जाता है तो इजीली नहीं होता, काफी पेन रहता है बॉडी में, सडनली बहुत ज्यादा वीक, और आपने सुना होगा एक चीज, प्लेटलेट्स कम हो जाती है बेटा। एंड एक्चुअली मैं no people die with dengue, people, a lot of people die with dengue. एक तो, uh, I don't remember the name बेटा, एक, uh, फेमस सेलिब्रिटी की भी डेथ हो गई थी ना डेंगू से, अभी इंस्टेंट याद नहीं आ रहा है, ठीक है, he is a very famous. तो बेटा क्या हुआ, ये जो है ना प्लेटलेट्स आपकी बॉडी में कम हो जाते हैं बहुत ज्यादा। अभी प्लेटलेट्स कम होंगे तो यार खतरा है ना बॉडी में, है ना, तो बहुत ज्यादा रैशेज, रैशेज हो जाते हैं, red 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 marks हो जाते हैं आपकी बॉडी में, फीवर आता है, मसल में काफी पेन रहता है, जॉइंट में पेन होता है, इवन विद चिकनगुनिया, ठीक है, चिकनगुनिया में भी बेटा ये जब ठीक हो जाता है ना, ये बहुत लंबे टाइम तक आपके जोड़ों में दर्द रख, रख देता है, मतलब बीमारी चली गई बट अपना असर छोड़ जाती है। Now this is important, this is important. ये बेटा वेक्टर से होता है Aedes aegypti, Aedes, sorry, Aedes aegypti, Aedes aegypti is a mosquito जिसके थ्रू ये स्प्रेड होता है, इसीलिए बोलते हैं कूलर को साफ करके रखो, अपने आसपास पानी मत फैलाओ, गड्ढों में पानी मत रहने दो, एक जगह पानी इकट्ठा मत रखो, बारिश हो रही है तो रोडें अच्छी बनाओ। इन सबसे बेटा क्या होता है, इन सबसे डेंगू फैलता है, क्योंकि वाटर मीडियम में बहुत जल्दी से बढ़ने लग जाते हैं मॉस्किटोज। एंड कोई एक ऐसा मॉस्किटो आ गया ना जो काट गया, अब बोलते हैं ना कि डेंगू का कीड़ा अलग ही दिखता है, बड़ा बड़ा होता है, कई बार तो हम डर भी जाते हैं, अरे ये डेंगू का कीड़ा, ये व्हाइट कलर का, ये बड़ा दिख रहा है, खैर ऐसा एकदम पता नहीं सकता आपको, बट स्टिल वो मॉस्किटो जो होता है वो आपको you know cause करता है और वो आपके लिवर प्लेटलेट्स मसल पे असर करता है।
Then is a common cold. अभी देखा कॉमन कोल्ड बेटा वो तो बैक्टीरियल डिजीज थी, ये तो वायरस है। Common cold is caused by a virus, ये तो सब जानते हैं, सबको होता रहता है। थ्रोट में दर्द, सोर थ्रोट से टकने में दर्द होता है, फीवर आ जाता है कभी कभी, बहुत इरिटेशन हो जाती है, हेडेक हो जाता है, स्नीजिंग होती है, सब कुछ होता है, ठीक है। तो बेटा ये भी ड्रॉपलेट से फैलता है। अभी कॉमन कोल्ड किसी दोस्त को हो जाता है तो सब में ग्रुप में सबको हो जाता है, भाई तूने मेरे को जुकाम दे दिया, तूने मुझको खांसी दे दी, तो वही वाली चीज है यहाँ पे, ठीक है। रेस्पिरेटरी पैसेज को इन्फेक्ट करता है। Now let's talk about small case. बेटा small pox is caused by a variola disease, बहुत ज्यादा कंटेजियस। अभी जब नया नया कोरोना वायरस आएगा, आई एम डैम श्योर आप बहुत सारे बच्चों ने बहुत सारी चीजें पढ़ी होंगी। इबोला के बारे में फिर से यूट्यूब में देखा होगा, इन्फ्लुएंजा के बारे में, सार्स के बारे में, इन सब के बारे में यूट्यूब में देखा होगा ना कि कौन कौन सी खतरनाक खतरनाक डिजीज आई। तो ये डिजीज भी आई होगी आपके सामने, आई होगी ना, कहीं ना कहीं देखा होगा। It was one of the very very highly contagious disease. मतलब इतने लोग मरे थे, इतने लोग मरे थे क्योंकि छूते ही फैल जाता था भाई, मतलब साथ रहते ही फैल जाता था, highly contagious disease. But now it has been totally eradicated. ठीक है बेटा, बिल्कुल खत्म हो चुकी है ये डिजीज। मसल पेन होते हैं, रैशेज होते हैं, एक बड़े पिक्यूलियर रैशेज हो जाते हैं बॉडी में जिसमें से फ्लूइड निकलता है, इसीलिए टच से भी फैलता है। मैंने कोई चीज छू दी, आपने उसको छू दी तो वो उससे भी हो जाता है। Infected items, direct contact and so on. Polio ना, पोलियो एवरीबॉडी नो बेटा, पोलियो क्या होता है? बोलते हैं ना दो बूंद, अ, जिंदगी के, अ, पोलियो ड्रॉप इज लेना बहुत बहुत जरूरी, क्योंकि बेटा अगेन ये उन जगह में होता है, लेट्स सपोज, अ, बच, बचपन में यू नो आपका हाइजीन अच्छा नहीं है, आपने गलत जगह से खाना खा लिया, तो गलत खाने पीने से ये आपकी बॉडी के अंदर आ जाता है and with in a week ये आपकी बॉडी में काफी गहरा असर कर देता है। यू हैव सीन पर्सन जिनके लिम्स खराब हो जाते हैं बेटा, क्योंकि मसल का शॉर्टनिंग हो जाता है, मतलब मसल्स को खराब कर देता है ये, ठीक है। तो ये सारी चीजें होती हैं, फटीग होता है, मसल का लॉस हो जाता है, अल्टीमेटली, अ, मतलब, अ, जो उनका स्टेचर होता है वो बिगड़ जाता है। तो पोलियो का वैक्सीन है तो उसको यार ऑब्वियसली अवेयरनेस होनी चाहिए सबको, ठीक है बेटा। फोटो ले लेंगे, फोटो ले लेंगे of all these important. Influenza, अगर कोई बोले फ्लू क्या है तो फ्लू बेटा not common cold, not pneumonia, it is influenza, ठीक है। अब ये इन्फ्लुएंजा कितने सारे टाइप के थे, है ना, तो ये बेटा इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है, सेम आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ड्रॉपलेट से फैलता है, ये सारी चीजें हैं। चिकन पॉक्स बेटा वारसेला जोस्टर, काफी ज्यादा मसल और जॉइंट पेन खड़ा करके रख देता है भाई, ठीक है, ये बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। अरे बेटा सॉरी, चिकनगुनिया वार्षिक ये कैसे हो सकता है? ये तो चिकन पॉक्स का होता है, ठीक है बेटा। मसल पेन चिकनगुनिया वायरस से होता है। वार्सिएला तो आपका वो है ना, varicella is your chicken pox. और वेरिसेला में आपको पता है चिकन पॉक्स मतलब बहुत सारे बच्चों को, अ, चिकन पॉक्स हो जाता है, मतलब एक टाइम में किसी ना किसी को चिकन पॉक्स, मतलब there are majority of people जिनको लाइफ में कभी ना कभी चिकन पॉक्स हुआ है। अ, रैशेज हो जाते हैं, अ वेरी पिक्यूलर रैश हो जाते हैं आपकी बॉडी में, उसमें से ड्रॉपलेट्स आते हैं, पेन रहता है बॉडी में, खतरनाक पेन होता है, ठीक है, इचिंग होती है बहुत ज्यादा। Now rabies, rabies, oh God, I must tell you, आपने कितनी सारी डिजीजेस पढ़ ली, इबोला विबोला सब पढ़ लिया, और एक होता है कि ठीक होने का रेट क्या है, और अगर ये हो गया तो मरने की कितनी क्षमता, मारने की कितनी क्षमता है उसके अंदर। आपको पता है टॉप में आता है ये रेबीज वायरस, टॉप में आता है। अगर एक बार हो गया, गए। कैसे गए? मोस्टली डॉग्स को होता है, मतलब बेचारे प्यारे से डॉग्स को यू नो हो जाता है ये रेबीज। और आपको पता है क्या होता है, आ, बोलते हैं ना कि ये डॉग पागल हो गया है, तो बेसिकली क्या होता है, वो एक मैड बिहेवियर आ जाता है, पानी का यू नो बहुत खत-, डर लगता है। अब ये मत सोचना कि ज्यादातर स्ट्रीट डॉग्स होते हैं बेटा पानी से डरते हैं तो हाइड्रोफोबिया सभी को है, नो, इनके अंदर अलग ही लेवल का हाइड्रोफोबिया हो जाता है। सो दे हैव हाइड्रोफोबिया। काफी ज्यादा, अ, बेटा बाइटिंग बिहेवियर हो जाता है, काटने को दौड़ते हैं डॉग्स। और आपको पता है क्या होता है, उनके न्यूरॉन्स में, नर्व सेल्स में असर करता है बेटा, ये उनके नर्व सेल्स में असर करता है। और सबसे बुरी बात तो ये है कि ये इनिशियली पता चलता ही नहीं है कि डेंगू, अ, की है, क्योंकि ब्रेन में, ब्रेन के सेल्स को इन्फेक्ट कर रहा है, तो जब मर जाएगा और उस टाइम पे बाय चांस अगर आपने उसकी टेस्टिंग की है तब पता लगेगा कि ओ इसको रेबीज था। तो ये जो है बहुत रेयर होता है ह्यूमंस में। आई गेस एक केस आया था बहुत पहले, I don't remember the exact year. मैंने भी बहुत सारी डिजीज देखी थी जब इन्होंने नया नया कोरोना आया था, खैर तब देखा था मैंने कि ये सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा इसका फेटल रेट होता है। ये ठीक नहीं होता बेटा, डॉग्स को होता है मोस्टली, हाइड्रोफोबिक हो जाते हैं, biting behaviour, nerve cells damage हो जाते हैं, पूरा नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाता है, ब्रेन डैमेज हो जाता है। नाउ मीजल्स, मीजल्स पता है आपको रुबियोला वायरस से होता है। अगेन बॉडी में रैशेज हो जाएंगे, आईज में रेडनेस हो जाती है, रेड रेड आईज होने लगती हैं, um, और बहुत सारे ना बुखार उखार ये सब चीजें आती हैं। देन बेटा आपका एनकेफेलाइटिस हो गया, ये आपका हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस हो गया। बेटा एनकेफेलाइटिस क्या होता है, ये आपका, अ, एनकेफेलाइटिस में आपका जो ब्रेन है ना, मतलब ऐसे बुखार बुखार होगा, बट अल्टीमेटली आपके ब्रेन में स्वेलिंग हो जाती है, ब्रेन में स्वेलिंग कॉज कर देता है ये वायरस। अगला देखो क्या है, यहाँ पे कुछ और रह गए बेटा, AIDS like we know, auto Sorry acquired immunodeficiency syndrome बेटा ये कॉज करता है एचआईवी कॉज करता है HIV is human immunodeficiency virus. तो बेटा ये अभी मैं बताऊंगी, अभी हम एड्स को डिटेल में पढ़ेंगे, बट यहाँ पे हमको पता है मीजल्स तो अरे दोबारा आ गया, कोई बात नहीं, ठीक है, एड्स को अभी पढ़ेंगे। इट इज अ इम्यून, आपकी इम्यूनिटी को खराब करता है। देन बेटा मम्प्स, मम्प्स एक वायरस है ना, उसका नाम मम्प्स वायरस ही है। और ये क्या करता है ना, जैसे आपकी बॉडी के अंदर आया, ये आपके सलाइवरी ग्लैंड्स को बहुत ज्यादा इन्फेक्ट करता है। मतलब आप देखोगे ऐसे फूला फूला सा हो जाता है फूल, मतलब यहाँ पे ऐसे स्वेलिंग हो जाएगी खतरनाक से, यहाँ पे स्वेलिंग हो जाएगी, यहाँ पे पैरोटिड ग्लैंड्स और आपके सर्वाइवली सलाइवरी ग्लैंड्स के अलग अलग ग्लैंड्स होते हैं ना बेटा, यहाँ पे इसको बेसिकली इन्फेक्ट करता है। तो बहुत ज्यादा स्वेलिंग हो जाएगी, माउथ को ओपन करने में बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, खाने पीने बोलने में बेटा बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है। तो it is cause by virus, mumps virus. Hepatitis B ये बहुत इफेक्ट करता है बेटा लिवर को, लिवर को खतरनाक इन्फेक्ट करता है बेटा। Herpes again a sexually transmitted disease caused by the herpes virus. चलो अब आ गए हम कहां पे, आ गए हम वर्म्स में। अब वर्म्स कौन कौन से हैं जो डिजीज कॉज करते हैं? अब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट वर्म्स हैं बेटा, उसका आपको पता होना चाहिए। एस्कैरियासिस, एस्कैरिस राउंड वर्म जो बिलोंग करता है to the phylum Aschelminthes, pseudocoelom round worm with no segmentation. बेटा ये क्या कॉज करता है? बोलते हैं ना पेट में कीड़े हो गए हैं बच्चों के, बेटा यही होती है वो डिजीज, ठीक है। तो internal bleeding, muscular pain, you know blocking of intestinal passage, क्योंकि अल्टीमेटली आपके गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट को इन्फेक्ट कर रहा है। गया कैसे? गंदे पानी से बेटा, ऐसे अनहाइजीनिक चीज में, सीवेज के आसपास आप बैठे हो, मतलब कुछ किसी भी तरीके से फीकस से या कोई आ, किसी तरीके से आप उससे इन्फेक्ट हो गए हो, ठीक है। हेल्दी पर्सन को बेटा कैसे होता है? वाटर इन सबसे होती है डिजीजेस। फिलारियासिस, लेग में आपकी एनसीईआरटी में बेटा एक इमेज बनी है, एक आदमी बैठा हुआ है विद अ लेग, बहुत ज्यादा बॉडी से एक लेग में बहुत ज्यादा स्वेलिंग हो गई है बेटा, उसको एलिफेंटियासिस भी बोलते हैं। It is caused by filarial worm. और ये बेटा क्या है? विचेरिया ब्रैंकॉफ्टी, विचेरिया मिलाई, इन दोनों से होता है। इसका आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या आता है कि किससे होता है फिलारियासिस बेटा। दूसरी चीज, जैसे आपके प्लाज्मोडियम आता है ना, आपकी बॉडी में आता है, इन्फेक्ट कर देता है सब कुछ सब कुछ सब कुछ। ये भी क्या होता है, मॉस्किटो लेके आता है, मॉस्किटो ये फिलारियल वर्म लेके आता है, इसके जो मतलब आपकी बॉडी के अंदर जाएंगे, ये आपके लिम्फेटिक सिस्टम में फैल जाते हैं।
अच्छा लिखा तो है, ये आपके लिम्फेटिक सिस्टम में फैल जाते हैं, क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन काफी लंबे समय तक रहती है और it is very very important. ये बेटा, बेटा फैलता है क्यूलेक्स मॉस्किटो से, ठीक है। तो जितनी भी ये आपके वेक्टर्स है ना, ये आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। Then one disease is taeniasis. बेटा ध्यान से देखो अब मैं क्या बोल रही हूँ। एक और डिजीज आएगी अभी, एक होता है टीनिया टीनिया, एक टीनिया में बेटा टी ए ई होता है और एक टीनिया में टी आई एन ई ए होता है, ठीक है। This taenia is caused by worm, by Taenia solum, solium, and it is a tape worm. एक पागल सा कीड़ा आपके पेट में चला गया, इंटेस्टाइन में चला गया और आतंक मचा के रख दिया, इंटेस्टाइन को खराब कर दिया। जो यू नो बीफ खाते हैं, रॉ बीफ खाते हैं, गलत बीफ खाया है, मोस्टली ये उनको होता है बेटा। आ गए कहाँ हम, फंगस की डिजीज में आ गए, फंगस की डिजीज में आ गए। और फंगस की डिजीज में यहाँ पे सबसे पहला है ringworms. Ringworm, it is a misnomer, नाम से लगता है वर्म ने कॉज किया है, कॉज कौन करता है? फंजाई, बुद्धू बना देता है बेटा। माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटॉन, एपिडर्मोफाइटॉन, ये वो फंजाई हैं जो कि कॉज करते हैं ये डिजीज। लीजन्स हो जाते हैं ऐसे ऐसे आपकी स्किन में, ऐसे सर्कुलर सर्कुलर दांत बोलते हैं ना, रिंग गार्ड, ऐसी वाली बेटा बीमारियां जो हो जाती है, इचिंग होती है काफी ज्यादा, वेरी वेरी अनकंफर्टेबल, ये सारी चीजें होती है, इचिंग, सर्कुलर रैश, बम्स हो जाते हैं, स्केली लीफ, तो ये सब होता है। ऑब्वियसली ये भी इन्फेक्टेड है, अगर इन्फेक्टेड पर्सन के यू नो वहां उस एरिया से स्किन से आपका कॉन्टेक्ट हुआ है डायरेक्टली तो हो सकता है। Athlete's foot, now this was I was talking about. Athlete's foot, tinea pedis भी बोलते हैं, टीनिया पेडिस फंजाई से होता है बेटा। टीनिया दैट वाज टेनिया, ये पैरों की उंगलियों के बीच में हो जाता है, वहां पे इचिंग, वहां पे ड्राई स्केल्स, ये सब होती है, ठीक है। चलो अगला देखो कहां पहुंच गए हम, देखते ही देखते आ गए प्रोटोजोअन डिजीज में। प्रोटोजोअन डिजीज में बेटा सबसे पहले मलेरिया बहुत इंपॉर्टेंट, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium falciparum सब कॉज करता है, जिसमें जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम है काफी फेटल फॉर्म होती है मलेरिया की। मलेरिया का, अ, इस पे मलेरिया पे बेटा वो भी क्वेश्चन आता है कि जो कौन सी एंटीबायोटिक, अ, कौन सी मेडिसिन है जो यूज होती हैं, तो क्लोरो, क्लोरो, एक मिनट बेटा स्पेलिंग गलत हो गई, क्यूनीन एंड क्लोरोक्यूनिन। अभी बीच में हुआ था ना कि, अ, अम, कौन सा वायरस, कोरोना वायरस को बेटा उससे भी ट्रीट कर सकते हैं। तो क्लोरोक्यूनिन इसमें इस ये इसी के मेडिसिन थी, मलेरिया की मेडिसिन जो काम आ रही थी कुछ कुछ, ठीक है, मतलब जिस जिसको रिसेंटली ऐसे मलेरिया हुआ था, जिसने ये वाली मेडिसिन ली थी, तो ऐसा देखा गया था ना कि उनको कोरोना वायरस इतना इफेक्ट नहीं किया है, ठीक है। काफी चिल, शुरू शुरू में बहुत ज्यादा ठंड, तेजी से ठंड, ये कब होता है मैं आपको बताऊंगी, सिम्टम्स कब आते हैं, अभी आएंगे हम मलेरिया में। Very important, female Anopheles mosquito आपकी बॉडी के अंदर लेके आता है। अगेन इंपॉर्टेंट, इसकी बॉडी में दो होस्ट होते हैं, एक तो बेटा मॉस्किटो हो गया, एक आपकी ह्यूमन बॉडी आ गई, ये लेके आ रहा है, इसकी बॉडी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है और हमारी बॉडी में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है बेटा। अभी देखेंगे कैसे मल्टीप्लाई करता है रैपिडली। मल्टीपल फिजन पढ़ा है ना, मल्टीपल फिजन में आपको पता है सबसे पहले प्लाज्मोडियम ही पढ़ते हैं, कितने सारे मल्टीपल फिजन हो गई, बाद में ये टूट जाती हैं और सारे बाहर आ जाते हैं। तो बेटा वो मल्टीपल फिजन इसी में हम पढ़ते थे बचपन में, प्लाज्मोडियम के केस में पढ़ते थे, इट कॉजेज अ डिजीज। पहले आपके लिवर सेल को, पहले ब्लड से गई बेटा, फिर लिवर सेल में जाती है, लिवर सेल हिपैटोसाइट सेल को ब्रेक कर देती है और फिर फर्दर फर्दर आगे, अभी बताऊंगी, अभी बताऊंगी, ठीक है। दिस इज अ डिजीज, बहुत बार क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन बेटा डायसेंट्री किसकी वजह से होता है, ये बार बार क्वेश्चन आता है कंफ्यूज करने के लिए। Dysentery and amoebic dysentery is different. जो डायसेंट्री एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से होती है वो बेटा अमीबिक डायसेंट्री है, और बाकी दूसरी है शिगेला वाली। कॉन्स्टिपेशन सेम, सब कुछ सब कुछ वैसा ही होता है। ये बेटा हाउस फ्लाई से आती है, हाउस फ्लाई मक्खी, ठीक है बेटा। चलो अब कहाँ आ गए, कहाँ आ गए, देखो देखते ही देखते पहुंच गए हम। कौन सा कलर ले लें, डार्क ग्रीन, ठीक है। कहाँ पहुंच गए हम मलेरिया की लाइफ साइकिल में, प्लाज्मोडियम के लाइफ साइकिल में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, देखो क्या होता है। सबसे पहले ये एनोफिलिस मॉस्किटो ने क्या किया, कहीं से बीमारी को ले आई पागल, कहीं से किसी को डिजीज हो रखी थी, मेरे को काट गई, किसी को भी काट गई, मेरे को क्यों कटवा रहे हो, आपको भी नहीं काटी जिसको हो गया बेटा, इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी बॉडी में आके काट गई, ठीक है। क्या किया, इसके सलाइवरी ग्लैंड में मौजूद है ये स्पोरोजोइट्स, ये देख रहे हो ग्रीन ग्रीन से बेटा, ये स्पोरोजोइट मौजूद है यहाँ पे। ये आई अपने लिवर में, और हिपैटोसाइट मतलब लिवर के सेल्स, लिवर के सेल्स में देख रहे हो कैसे इकट्ठा हो गई है। और लिवर के बेटा यहाँ पे लिखा है hepatic schizont. Schizont is a condition, जब मल्टीपल फिजन हो गई ना बेटा, तो एक स्ट्रक्चर बन गया जिसके अंदर कितने सारे मल्टीपल फिजन हो गई है, एक बाउंड्री है और उसके अंदर बहुत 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 सारे वो सारे जो जो भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है वो सारा यहाँ पे आ गया। तो ये बन गई। अभी क्या हुआ, ये ब्रेक हो जाएगा, ऑब्वियसली ये फट जाएगा, डैमेज हो जाएगा। द मोमेंट इट डैमेजेस, तो बेटा इस वाली चीज को बोलते हैं मीरोजोइट्स। जिस फॉर्म से ये लिवर से निकला है उसको बोलते हैं मीरोजोइट। और यहाँ पे बेटा ऑब्वियसली एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुई है, क्योंकि मैंने किसकी बात की बेटा, मैंने बात की थी मल्टीपल फिशन की। This is asexual reproduction. अभी क्या हुआ, ये हमारी आरबीसी सेल्स में आ गए यार, ये हमारे फट गए ना, वो वाले सेल्स फट गए, कौन से हिपैटोसाइट्स फट गए, लिवर के सेल्स डैमेज हो गए, ब्रेक हो गए, तो ये खून में फैल गए। तो जैसे ही हमारे ब्लड में चले जाते हैं, ब्लड के अंदर आ जाते हैं। एक पॉइंट ऑफ टाइम पे यहाँ पे लिखा है, हाँ जी यहाँ लिखा है, ये ऐसा रिंग जैसा स्ट्रक्चर बना देते हैं और इसको बेटा बोलते हैं ट्रोपोजोइट। तो क्वेश्चन आता है मीरोजोइट क्या है, स्पोरोजोइट क्या है, ट्रोफोजोइट क्या है, हिप्नोजोइट क्या है। बट आपको पता होनी चाहिए जो इन्फेक्टेड स्टेज है दैट इज द स्पोरोजोइट, हमारी बॉडी के अंदर स्पोरोजोइट में आती है। लेट ट्रोफोजोइट एक डिस्क जैसा बना देता है बेटा, यहाँ पे एक यहाँ पे कुछ बना देता है डिस्क जैसा। और आपको पता है जैसे ही एक डिस्क बना लेता है ये अपनी बॉडी के अंदर एक बड़ा खतरनाक गंदा सा पॉइजन रिलीज करता है, हीमोजोइन, जो बॉडी को खराब कर रहा है। नाउ अगेन बेटा यहाँ पे क्या होगी, देखो यहाँ पे भी हो रही है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, क्योंकि फिर से साइजॉन स्टेज मिली है, मल्टीपल फिशन हो गई, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो गया, आरबीसी सेल फट गया और ये फैल गए। अब ये जब आरबीसीज में फट गया तो बहुत बॉडी में बहुत ज्यादा फैल गया अचानक से, अब पूरी बॉडी में जाएगा। और बेटा दिस इज अ कंडीशन जहां पे बहुत ज्यादा फीवर, चिल्स, तो जो भी इसके सिम्टम्स होते हैं ना, बॉडी पेन, वो इस टाइम में आते हैं, इस टाइम पे आते हैं। अभी क्या होगा, इनमें से कुछ यू नो जो रिलीज हो गए हैं, कुछ uh, क्या करेंगे, डेवलप हो जाएंगे मेल गैमीटोसाइट में और कुछ हो जाएंगे बेटा फीमेल गैमीटोसाइट में। अभी क्या हुआ, फिर से बेवकूफ दूसरा आ गई यहाँ पे, एनाफिलिस मॉस्किटो उड़ती उड़ती आ गई और इसको काट लिया, और फिर से इस इंसान को काट लिया, क्योंकि ऐसे ही आई थी, पहले भी उसको काटा होगा, फिर वो हेल्दी ह्यूमन बीइंग में आई थी। तो बेटा गैमीटोसाइट इसकी बॉडी में एंटर कर गए, और जब इसकी बॉडी में गैमीटोसाइट एंटर कर जाएंगे ना, फिर इसकी बॉडी के स्मॉल इंटेस्टाइन में यहाँ पे बेटा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो जाएगी। तो गैमीटोसाइट बेटा फर्टिलाइज कर जाएंगे, फर्टिलाइजेशन हो जाएगी मेल एंड फीमेल गैमीट्स में, और इसकी बॉडी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो जाएगी in the intestine, which is important. At last फिर से वो स्पोरोजाइट बनाएगी एंड द साइकिल कंटिन्यू। ठीक है, चलो अच्छा एड्स में आ गए। एंड द लास्ट डिजीज जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दैट इज एड्स। बेटा AIDS is known as acquired immunodeficiency syndrome causing बेटा ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस। ये एक आरएनए वायरस है विच इज अ रेट्रोवायरस। ये बेटा हमारी बॉडी के अंदर अपना कॉपी डालता है। देखो जरा कैसे डालता है, देखो क्या किया इसने। हम ये इट इज अ रेट्रोवायरस, ये हमारी बॉडी में आया बेटा। ये एक आरएनए होता है, इसके पास आरएनए होता है। एक चीज आपको पता होगी, रेप्लिकेशन होता है डीएनए से एमआरएनए बनता है, एमआरएनए से प्रोटीन बनते हैं with the help of ribosomes. This is known as transcription. और बेटा आरएनए से फिर से डीएनए बनाऊंगी, this is known as reverse transcription. ठीक है, मुझे लिखने में बड़ा अच्छा लगता है यार। चलो, this is known as reverse transcription. और बेटा ये क्या कर रहा, आरएनए आ गया सेल के अंदर इन द साइटोप्लाज्म। अभी देखो क्या किया बदतमीज ने, इसने बेटा बॉडी के अंदर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कर दी। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कर दी तो बेटा ये आरएनए से डीएनए बन गया, बट ये वायरल डीएनए है, ये वायरल डीएनए बन गया और हमारी बॉडी को फूल कर दिया। ये हमारे न्यूक्लियस में चले जाएगा अभी और हमारे सेल के अंदर, हमारे डीएनए के अंदर इनकॉर्पोरेट हो जाएगा। तो अभी सोचो जब हमारा डीएनए रेप्लिकेट करेगा तो साथ-साथ में ये भी रेप्लिकेट हो रहा है, साथ-साथ में ये और सेल्स में जाता रहेगा, जाता रहेगा। तो यही होगा बेटा, इस न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए है ना उसमें न्यू आरएनए वायरस प्रोड्यूस हो गया है और इस तरीके से मल्टीपल कॉपीज बनते हैं जो पूरे के पूरे ये वायरल डीएनए वाले होते हैं। अभी देखो क्या हुआ, स्प्रेड कैसे होता है बेटा, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट बेसिकली बॉडी के फ्लूइड से, सीरम से होता है। Sexual contact, transfusion of contaminated blood, कहीं पे आपने ब्लड ब्लड डोनेट कर लिया, कोई नीडल वीडल यूज कर ली जो कि यूज्ड थी, गलत तरीके से, प्रॉपर तरीके से नहीं देखा गया बेटा, तो हो जाएगा। You know drug abusers they take, uh, uh, injection के थ्रू ड्रग्स लेते हैं, वेरी बैड हो सकता है ये बेटा। इन्फेक्टेड पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, अगर मदर इन्फेक्टेड है तो बेटा चाइल्ड बच्चे को हो सकता है, फादर इन्फेक्टेड है तो ऑब्वियसली अगेन बच्चे को हो सकता है बेटा। Multiple sexual partners, unknown partner से हो सकता है, ठीक है। चलो, नो फिजिकल कॉन्टैक्ट और टच, ऐसा नहीं है कि इसको एड्स है तो मैं अच्छे से बैठूंगा नहीं, खाऊंगा नहीं, कुछ नहीं करूंगा बेटा, नहीं होता है ऐसे एड्स, ठीक है। चलो अब सिम्टम्स कैसे होते हैं, तो देखो इसके सिम्टम्स ना तीन फेजेस में बटे होते हैं। एक मैं आपको एक बड़ी अच्छी चीज बता दूं कि बेटा हमारी बॉडी में एचआईवी आ गया, if we are HIV positive that doesn't means we have AIDS. HIV जब हमारी बॉडी में आता है तो ये हमारी टी लिम्फोसाइट को खराब करने लगता है, जिसको टी हेल्पर सेल्स भी बोलते हैं। तो ये टी लिम्फोसाइट्स को खराब करेगा तो इम्यूनिटी बनाते हैं, B and T lymphocytes immunity बनाते हैं, तो बेटा ये इम्यूनिटी को खराब करने लगता है। At one point of time जब इसका इतना लेवल बढ़ गया हमारी बॉडी में, at the same time T lymphocytes का लेवल कम हो गया बॉडी में, बेटा तो क्या होगा, हमारी बॉडी इम्यून नहीं हो पाएगी। छोटी सी डिजीज, मान लो कॉमन कोल्ड हुआ था, निमोनिया बन गया, कोई भी डिजीज, आसपास कितने bacteria viruses every time are possible, and सारी हमारी बॉडी को इन्फेक्ट कर देंगे। And when that will start you know in affecting our immunity, then it is known as AIDS. ठीक है, चलो तो इनिशियल बेटा एसिम्टोमेटिक सिम्टम्स, कभी-कभी सिम्टम्स नहीं भी आते हैं उस टाइम पे, ऑब्वियसली हमारी बॉडी में कोई एंटीबॉडी नहीं बनेगी क्योंकि बॉडी को नहीं पता चल रहा है क्या हो रहा है। This is also known as a window period. हमें नहीं पता, कुछ कुछ में हो सकता है इनिशियली फ्लू लाइक सिम्टम्स लगेंगे, आपको लगेगा कि फीवर हो रही है, चिल्स हो रहे हैं, रैश हो रहे हैं, बट ये इज वेरी कॉमन, हमको एहसास नहीं होगा कि हमको एड्स हो रहा है। और यार गूगल में तो अगर देख लो ना ये चीज हो रहा है तो वो तो बोल देता है आपको एड्स ही हो रहा है, मतलब गूगल में तो देख के सब कुछ एड्स और सब कुछ कैंसर हो जाता है, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि किसी किसी को सिम्टम्स आते भी नहीं हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक चीज और लिखी है, एसिम्टोमेटिक फेज। उसके बाद क्रॉनिक एचआईवी इन्फेक्शन। इस टाइम पे बेटा ये हमारी बॉडी के अंदर मल्टीप्लाई हो रहा है और टी लिम्फोसाइट्स को कम करे जा रहा है। इस टाइम पे हो सकता है कभी-कभी it could be 10 to 15 years और ऐसे ही एड्स फैलता है, पता नहीं चलता, और लॉन्ग समय तक बेटा ये हमारी बॉडी के अंदर रहता है और रहने की वजह बहुत लेट ये हमारी इम्यूनिटी को प्रॉब्लम करता है। And stage 3 is the full, मतलब खत्म, मतलब पूरी तरीके से भर चुका है ये वायरस हमारी बॉडी के अंदर, हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम को खराब करेगा, हर चीज होगी, हर चीज, जेनाइटल्स में प्रॉब्लम, न्यूमोनिया बेटा, ब्लॉचेस हो जाएंगे, स्वेलिंग, ग्लैंड स्वेलिंग होने लगेगी, extreme tiredness, extreme weight loss, बहुत सारी चीजें यू नो हमारी बॉडी के अंदर होने लगेगी। एंड क्यों होने लगेगी? बिकॉज आर टी लिम्फोसाइट्स, जिसको सी डी फोर भी बोलते हैं, वो लेस देन दिस मच, ठीक है, बहुत बहुत ज्यादा कम हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है जहां से क्वेश्चन आता है। इसका बेटा डायग्नोसिस कैसे करते हैं? एलाइसा से करते हैं, enzyme linked immunoassay sorbent. Confirmatory test बेटा स्क्रीनिंग। अच्छा, जो इनिशियली, अ, एसिम्टोमेटिक फेज था ना, उस टाइम तक तो ये स्क्रीनिंग करने का कोई फायदा नहीं है, पता ही नहीं चलेगा, ठीक है बेटा। वेस्टर्न ब्लॉटिंग करते हैं, आपकी बॉडी का सीरम ले लेंगे और उसमें देखेंगे कि क्या एंटीबॉडीज बन रहे हैं कि नहीं बन रहे। अगर बन रहे हैं दैट मीन्स कि आपकी बॉडी में वो वायरस आ चुका है।
वायरल लोड टेस्ट ये पता करने के लिए होता है कि कितनी ज्यादा कंसंट्रेशन है हमारे अमाउंट, हमारी बॉडी के अंदर कितना एक्यूमुलेट हो चुका है द अमाउंट ऑफ वायरस। बेटा इसका ट्रीटमेंट ऑब्वियसली एंटीवायरल ट्रीटमेंट, हालाँकि it does not have any cure. हो सकता है एक बंदा एच आई वी पॉजिटिव है बट बहुत टाइम तक वो ये, अ, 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 मेडिसिन ले रहा है तो उसको सिम्टम्स कम हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, बट बेटा उसकी इम्यूनिटी वीक नहीं हो रही है, बट क्योर नहीं है वो, ठीक है, क्योर नहीं, it does not have any cure. Prevention के लिए ऑब्वियसली, अ, बहुत जरूरी है, कोई मदर प्रेग्नेंट है तो उसका टेस्ट होना बहुत जरूरी है बेटा, अ, इसका अवेयरनेस बहुत जरूरी है, लोगों को पता होना चाहिए। हॉस्पिटल्स में ब्लड डोनेट करते हैं, सिरिंज यूज करती है, तो you should be very, uh, you know particular about कि वो क्या आपकी बॉडी में यूज कर रहे हैं। तो इसका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तरीका यही है कि आप अवेयर होने चाहिए। And there are certain things W H O बेटा, कुछ कुछ एनजीओज इसके लिए करते हैं, and this is very important. NACO, National AIDS Control Organisation बेटा ये हेल्प करता है किस में, ये हेल्प करता है बेटा हमारी बॉडी के अंदर हमको अवेयरनेस फैलाने में, ऐसी ऐसी चीजें बताने में इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। अब क्या आएगा देख लेना स्लाइड में आप लोगों ने, क्विज आएगा। तो अब बेटा आपके पास क्विज आएगा और आपको आंसर करने हैं सही। चलो जल्दी से करें, फटाफट करें। Let's start the quiz. The first question is Entamoeba, also known as amoebiasis, amoebic dysentery, बेटा किससे कॉज होती है, कौन सा ऑर्गेनिज्म है? मैं स्क्रीन पे नहीं हूं so that you can see the question clearly. Next question आए, अगला क्वेश्चन बेटा, डेंगू फीवर किससे ट्रांसमिट होता है? किससे ट्रांसमिट होता है dengue fever? Important, very important, यहां पे जितने नाम है वेरी इंपॉर्टेंट। अगला question, which pair of disease is virus? कौन सी डिजीज वायरस से होती है? अगला क्वेश्चन बेटा, a certain patient is suspected to be suffering from AIDS, कौन सी टेक्निक से आप डिटेक्ट करोगे? डिटेक्ट करना है यहां पे, जल्दी देखेंगे। एंड द क्वेश्चन इज खत्म, ठीक है। चलो फटाफट देख लेते हैं इसका आंसर क्या दिया है। इसका आंसर क्या दिया है प्यारे प्यारे बच्चों ने? इसका आंसर यस एब्सोल्युटली राइट बेटा, एलाइसा, ये तो अभी ही पढ़ा था। इसका आंसर क्या दिया है? विच इज वायरल डिजीज, क्या आंसर है बेटा? Yes, yes, rabies and mumps, option C is absolutely right answer. बेटा इसका आंसर, इसका आंसर डेंगू फीवर किससे होता है? नो बेटा, not Anopheles mosquito, Anopheles mosquito malaria से होता है। Yes, Aedes aegypti is the right answer. Aedes mosquito बेटा फैलाता है। अच्छा एक और चीज बता दूं, एडिस ही येलो फीवर भी फैलाता है और जॉन्डिस नहीं है येलो फीवर, ठीक है। येलो फीवर को भी एडिस एगेप्टी ही फैलाता है। क्यूलेक्स आपको पता है, मैंने करा दिया। टिक टिक नहीं कराया बेटा, इसके बहुत सारे वो नहीं आते, बट इसका एक क्वेश्चन आता है। Tsetse fly, tsetse fly Glossina species की आपकी एनसीईआरटी में नहीं है बट आता है बेटा क्वेश्चन। टिक टिक फ्लाई भी बोलते हैं इसको कॉमनली। ये ट्रिम्पैनो, ट्रिम्पैनोसोमियासिस डिजीज कॉज करता है। ऑर्गेनिज्म कौन सा है? ट्रिम्पैनोसोमा ब्रूसेई, ठीक है, ट्रिम्पैनोसोमा ब्रूसेई ये कॉज करता है बेटा, और इसको हम स्लीपिंग सिकनेस भी बोलते हैं। तो क्या क्या पढ़ना है इसके बारे में कि tick tick fly is also known as tsetse fly. ये बेटा एक वेक्टर है जो कि ग्लोसिना स्पीशीज का, अ, फ्लाई है। ये बेटा एक डिजीज कॉज करता है जिसको स्लीपिंग सिकनेस बोलते हैं। It is caused by Trypanosoma brucei और इसका नाम है ट्रिम्पैनोसोमियासिस भी, ठीक है। तो विद दिस हम खत्म करते हैं आज की class. Good night, stay healthy, dinner करो, खुश रहो और सारी क्लासेस जरूर अटेंड करो। Bye bye.